हेलो दोस्तों, Kamai Ka Adda यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज यहाँ पर हम बात करेंगे एक यूनिक बिजनेस के बारे में जिसके अंदर बहुत अच्छी कमाई भी है एंड कंपनी पूरे भारत देश में नंबर वन परफॉर्मेंस कर कर दिखाती है। और काम क्या है देखिए इसका, जो भी आप ट्यूब देखते हैं यानी कि आपको पता होगा ब्यूटी से रिलेटेड जो कॉस्मेटिक आते हैं हम सभी ने देखा होगा, टूथपेस्ट, फार्मास्यूटिकल के क्रीम वगैरह जो उनकी पैकेजिंग होती है वो ये कंपनी करती है। नाम है देखिए कंपनी का epl limited. इसका बिजनेस तो देखिए दोस्तों, जो मैं आपको बता रहा हूँ स्क्रीन पर, कोलगेट इनकी बेस्ट क्लाइंट है। अभी आपको पता होगा कितने वैरायटी के कोलगेट के खुद के यहाँ पर जो टूथपेस्ट अवेलेबल है उन सभी का यहाँ पर आपको बता दो जो पैकेजिंग होता है, जो ट्यूब बनाने का काम होता है, ये कंपनी करती है। और आप ये बात ज़रूर जानते हैं, जब तक यहाँ पर ह्यूमन बीइंग रहेंगे तब तक ये कंपनी चलेंगे। आज तो यहाँ पर आप सभी जानते हैं ऐसा कोई पर्सन नहीं जो टूथपेस्ट नहीं यूज़ करता, और आप यहाँ पर इसकी डिमांड भी जानते हैं। और देखिए ऐसे दिग्गज कंपनीज इनके क्लाइंट है। मैं आपको बताता हूँ, हिंदुस्तान यूनिलीवर, इसके कितने अच्छे कॉस्मेटिक के क्रीम्स हैं, वो भी ये कंपनी बनाती है। अब यहाँ पर जीएसके, ये तो बहुत सुपर स्टॉक है। आप क्या करना, जीएसके के बारे में कभी सर्च करना, कितने सारे यहाँ पर इसके प्रोडक्ट है और कितने क्वालिटी प्रोडक्ट है, कितने सारे क्रीम के थ्रू यूज होते हैं वो भी देखना। और भी ऐसे बहुत से कंपनीज इनके क्लाइंट है जो फार्मा से जुड़े हुए आते हैं और सभी ये यहाँ पर इनके ही थ्रू मैन्युफैक्चरर करते हैं। हिमालय और यहाँ पर ऐसे बहुत से अलग-अलग क्लाइंट उन्होंने यहाँ पर बताए हैं। बिजनेस अच्छा है और मैं आपको बता रहा हूँ सेगमेंट भी बहुत सुपर है, तो पैसे यहाँ पर बहुत अच्छे बन सकते हैं। ये यहाँ पर हम दोस्तों epl limited की पूरी डिटेल्स अच्छे से अंडरस्टैंडिंग कर लेते हैं। जो मैंने आपको अभी इमेजेस बताए वो थ्योरी पैटर्न में भी थोड़ा प्रेजेंट कर देते हैं। यहाँ पर जैसे epl limited की बात करें तो इसेंशियल जो पैकेजिंग होती है उसके सेगमेंट में स्पेशलिटी कंपनी है, ग्लोबल कंपनी है। साथ ही यहाँ पर आप देखेंगे प्लास्टिक एंड कैटरिंग से रिलेटेड बिजनेसेस है जो यहाँ पर अच्छे खासे वैल्यूबल है। ट्यूब कैटरिंग की बात हो रही है। यहाँ पर आप beauty, cosmetic, pharmaceutical, health, food, oral and home ऐसे अलग-अलग सेगमेंट के मैन्युफैक्चरर जो होते हैं उनको पैकेजिंग सर्विसेज प्रोवाइड करती है कंपनी। क्लाइंट के मामले में आपको यहाँ पर चाहिए डिटेल्स तो आप यहाँ पर ज़रूर सर्च कर कर और पढ़ सकते हैं। एंड ये कंपनी स्मॉल कैप की है, ओनली Five thousand one hundred fifty one crore का इसका मार्केट कैप है। वैल्यूएशन से थोड़ा यहाँ पर स्टॉक महंगा ज़रूर नज़र आता होगा आपको, बट मुझे लग रहा है कि अभी भी रडार पर स्टॉक को रखना चाहिए। महंगा यानी प्राइस लेवल देखेंगे बहुत अच्छा है, साथ ही डिविडेंड यील्ड भी बहुत ही तगड़ा इस कंपनी का नज़र आता है ईपीएल का। और देखिए R O C thirteen and R O E twelve का नज़र आएगा। और कंपनी का शेयर एक सौ साठ इकसठ रुपये पर अभी ट्रेड कर रहा है। और आप यहाँ पर जैसे इसके शेयर होल्डिंग पर थोड़ा फोकस करें तो आपको बड़े निवेशक भी बहुत नजर आएंगे। एफ I S के पास twelve percent and D I S के पास यहाँ पर फिफ्टीन परसेंट से भी ज़्यादा, almost sixty percent, sixteen percent sorry, यानी कि सोलह प्रतिशत डी I S के पास, बारह प्रतिशत एफ I S के पास, पब्लिक के पास कितना, खाली यहाँ पर बीस प्रतिशत एंड प्रमोटर के पास यहाँ पर हमें पूरी तरीके से फिफ्टी वन परसेंट यानी कि जो कंट्रोल है कंपनी का जो है ईपीएल का हमें यहाँ पर दिखाई देता है प्रमोटर के पास ही। अभी आप स्टॉक की डिटेल्स देखेंगे तो स्टॉक एक अच्छे वैल्यूएशन पर अभी अवेलेबल है और आपको नज़र आता भी होगा। कितना यहाँ पर इसमें स्ट्रेंथ है वो भी चेक कर लेते हैं। लॉन्ग टर्म की जर्नी देखें तो बहुत सा फ्लक्चुएशन स्टॉक में दिखाई दिया है। एंड आप यहाँ पर जैसे पाँच साल का भी चार्ट पैटर्न देखें या हम यहाँ पर पूरे लॉन्ग टर्म की जर्नी देखें, जो यहाँ पर इसमें दिखाई दे रहा है वो डाउन ट्रेंड ही है, तो इसके ऊपर नज़र रख सकते हैं। यहाँ पर आप कंपनी देखेंगे तो दो हज़ार बीस से वर्क कर रही है, इससे भी पुरानी कंपनी हम कह सकते हैं, बट इसके अंदर हमें उतना ग्रोथ का यहाँ पर परफॉर्मेंस दिखाई नहीं दिया। रडार पर आपने रखना चाहिए। मैं आपको ऐसा नहीं कह रहा हूँ कि अभी खरीदारी करना है, थोड़ा यहाँ पर इसके ऊपर नज़र रखिए कंपनी के यहाँ पर एक्टिविटीज़ कैसे है और जो भी अपडेट आते रहेंगे वो तो मैं आपको प्रोवाइड करूँगा। स्टॉक अच्छा है बट थोड़ा इस पर नज़र रखना चाहिए। Thank you so much. यानी बाइंग के लिए अपॉर्चुनिटी जब मिले तभी इसके अंदर खरीदारी करने का सोचना चाहिए। Thank you.